ओम शांति। 26/7/2024 के साकार अनमोल धारणा युक्त ईश्वरीय महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, ये अनादि ड्रामा फिरता ही रहता है, टिक टिक होती रहती है। इसमें एक का पार्ट ना मिले दूसरे से। इसे यथार्थ समझकर सदा हर्षित रहना है। क्वेश्चन, किस युक्ति से तुम सिद्ध कर बता सकते हो कि भगवान आ चुका है? आंसर, किसी को सीधा नहीं कहना है कि भगवान आया हुआ है। ऐसा कहेंगे तो लोग हंसी उड़ाएंगे, टीका करेंगे, क्योंकि आजकल अपने को भगवान कहलाने वाले बहुत हैं। इसलिए तुम युक्ति से पहले दो बाप का परिचय दो, एक हद का और दूसरा बेहद का बाप। हद के बाप से हद का वर्षा मिलता है। अब बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं तो समझ जाएंगे। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। सृष्टि तो यही है, बाप को भी यहाँ आना पड़ता है समझाने के लिए। मूल वतन में तो नहीं समझाया जाता, स्थूल वतन में ही समझाया जाता है। तो बाप जानते हैं बच्चे सब पतित हैं, कोई काम के नहीं रहे, इस दुनिया में दुख ही दुख है। तो बाप ने समझाया है, अभी तुम विषय सागर में पड़े हो, असल में तुम खीर सागर में थे। विष्णुपुरी को खीर सागर कहा जाता है। अब खीर का सागर तो यहाँ मिल ना सके तो तालाब बना दिया है। वहाँ तो कहते हैं दूध की नदियाँ बहती थी, गायें भी वहाँ की फर्स्ट क्लास नामी ग्रामी हैं। वहाँ तो मनुष्य भी बीमार, यहाँ तो मनुष्य भी बीमार हो पड़ते हैं, वहाँ तो गायें भी कभी बीमार नहीं पड़ती, फर्स्ट क्लास होती हैं। जानवर आदि कोई बीमार नहीं होते। यहाँ और वहाँ में बहुत फ़र्क है, ये बाप ही आकर के बताते हैं। दुनिया में दूसरा कोई जानता ही नहीं, तुम जानते हो। यह पुरुषोत्तम संगम युग है, इसमें बाप आते हैं, सबको वापस ले जाते हैं। तो बाप कहते हैं जो भी बच्चे हैं, कोई अल्लाह को, कोई गॉड को, कोई भगवान को पुकारते हैं, मेरे नाम तो बहुत रख दिए हैं, अच्छा बुरा जो आया सो नाम रख देते हैं। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है। दुनिया तो यह समझ न सके, समझेंगे वही कौन जिन्होंने पाँच हजार वर्ष पहले समझा है। इसलिए गायन है कोटों में कोई, कोई में भी कोई। मैं जो हूँ जैसा हूँ बच्चों को क्या सिखलाता हूँ, वह तो तुम बच्चे ही जानते हो और कोई समझ न सके। <clears throat> यह भी तुम जानते हो हम कोई साकार से नहीं पढ़ते हैं, निराकार पढ़ाते हैं। जो साकार ब्रह्मा के तन में आते हैं निराकार ज्योति बिंदु, वो इनके तन में आकर के पढ़ाते हैं। मनुष्य जरूर मूंझेंगे, निराकार तो ऊपर में रहते हैं, वह कैसे पढ़ाएंगे? तुम निराकार आत्मा भी ऊपर में रहती हो, फिर इस तख्त पर आती हो। <clears throat> यह तख्त विनाशी है, आत्मा तो अकाल है, वह कभी मृत्यु को नहीं पाती। शरीर मृत्यु को पाता है। ये चैतन्य तख्त है। अमृतसर में भी अकाल तख्त है ना, वो तख्त लकड़ी का, उन विचारों को पता ही नहीं। अकाल तो आत्मा है जिसको कभी काल नहीं खाता। अकाल मूर्त आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, उनको भी रथ तो चाहिए ना, तो निराकार बाप को भी जरूर रथ चाहिए मनुष्य का, क्योंकि बाप है ज्ञान का सागर, ज्ञानेश्वर। अब ज्ञानेश्वर नाम तो बहुतों के हैं, अपने को कोई ईश्वर समझते हैं ना, अपने को ईश्वर समझते हैं ना। सुनाते हैं भक्ति के शास्त्रों की बातें, नाम रखते हैं ज्ञानेश्वर, अर्थात ज्ञान देने वाला ईश्वर। वह तो ज्ञान सागर चाहिए, उनको ही गॉड फादर कहा जाता है। यहाँ तो ढेर भगवान हो गए हैं। जब बहुत ग्लानि हो जाती है, बहुत गरीब हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, तब बाप आते हैं। बाप को कहा जाता है गरीब निवाज। आखिर वह दिन आता है जो गरीब निवाज बाप आते हैं ज्ञान देने के लिए। ज्ञान सागर बाप को आना पड़ता है। बच्चे भी जानते हैं बाप आकर स्वर्ग की स्थापना करते हैं। वहाँ तो अथाह धन होता है, पैसे कभी गिने नहीं जाते। यहाँ तो गिनने पड़ते हैं ना। यहाँ हिसाब निकालते हैं इतने अरब खरब खर्चा हुआ, वहाँ ये नाम ही नहीं, अथाह धन रहता है।
अभी तुम बच्चों को मालूम पड़ा है बाबा आया हुआ है हमको अपने घर ले जाने के लिए, तो बच्चों को अपना घर भूल गया है। भक्ति मार्ग के धक्के खाते रहते हैं, इसको कहा जाता है रात। <coughs> भगवान को ढूंढते ही रहते हैं, परंतु भगवान कोई को मिलता ही नहीं। अभी भगवान आया हुआ है, यह भी तुम बच्चे जानते हो, निश्चय भी है। ऐसे नहीं सबको पक्का निश्चय है, कोई ना कोई समय माया भुला भी देती है। तब बाप कहते हैं आश्चर्यवत मेरे को देखंती मेरा बनंती औरों को सुनावंती। ओहो माया, तुम कितनी जबरदस्त हो जो फिर भी भागंती करा देती हो। भागंती तो ढेर होते हैं, फारकत फारकती देवंती हो जाते हैं, फिर वह कहाँ जाकर जन्म लेंगे? बहुत हल्का जन्म पाएंगे। इम्तिहान में नापास हो पड़ते हैं, तो यह है मनुष्य से देवता बनने का इम्तिहान। बाप ऐसे तो नहीं कहेंगे कि सब नारायण बनेंगे, नहीं। जो अच्छा पुरुषार्थ करेंगे वो पद भी अच्छा पाएंगे। बाप समझ जाते हैं कौन अच्छे पुरुषार्थी हैं, जो औरों को भी मनुष्य से देवता बनाने का पुरुषार्थ कराते हैं, अर्थात बाप की पहचान देते हैं। आजकल अपोजिशन में कितने मनुष्य अपने को ही भगवान कहते रहते हैं, तुमको अबलाई समझते हैं। अब उन्हों को कैसे समझाया जाए कि भगवान आया हुआ है। सीधा किसी को कहेंगे भगवान आया है तो ऐसे कभी मानेंगे ही नहीं। इसलिए समझाने की युक्ति चाहिए। ऐसे कभी किसी को कहना नहीं चाहिए कि भगवान आया हुआ है। उनको समझाना है तुम्हारे दो बाप हैं, एक है परलौकिक बेहद का बाप और दूसरा लौकिक हद का बाप। बाकी अच्छी रीति परिचय देना चाहिए <clears throat> जो समझे कि ये ठीक कहते हैं। बेहद के बाप से वर्षा कैसे मिलता है ये कोई भी नहीं जानते। वर्षा मिलता ही है बाप से, और कोई भी ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि मनुष्य को दो बाप होते हैं। तुम तो <clears throat> सिद्ध कर बतलाते हो, हद के लौकिक बाप से हद का वर्षा और परलौकिक बेहद के बाप से बेहद, अर्थात नई दुनिया का वर्षा मिलता है। नई दुनिया स्वर्ग, सो तो जब बाप आए तब ही आकर के देवे। वह बाप है ही <clears throat> नई सृष्टि रचने वाला। बाकी तुम सिर्फ कहेंगे भगवान आए हुए हैं तो कभी भी मानेंगे नहीं, और ही टीका करेंगे, सुनेंगे ही नहीं।
सतयुग में तो समझाना नहीं होता, समझाना तब पड़ता है जब बाप आकर के शिक्षा देते हैं। सुख में सिमरन कोई नहीं करते, दुख में सब करते हैं। तो उस परलौकिक बाप को ही कहा जाता है दुख हरता सुख करता। दुख से लिबरेट कर गाइड बन फिर ले जाते हैं अपने घर स्वीट होम, उनको कहेंगे स्वीट साइलेंस होम। यहाँ हम कैसे जाएंगे यह कोई नहीं जानते, न रास्ता न रचना के आदि मध्य अंत को जानते हैं। तुम जानते हो हमको बाबा निर्वाण धाम ले जाने के लिए आया हुआ है। सब आत्माओं को ले जाएंगे, एक को भी छोड़ेंगे नहीं। यह है आत्माओं का घर परम धाम, वो आत्माओं का घर है। यह शरीर का घर। तो पहले पहले बाप का परिचय देना चाहिए। वो निराकार बाप है, उनको परम पिता भी कहा जाता है। परम पिता अक्षर राइट है और मीठा भी है। सिर्फ भगवान ईश्वर कहने से वर्षे की खुशबू नहीं आती। तुम परम पिता परमात्मा को याद करते हो तो वर्षा मिलता है। बाप है ना। यह भी बच्चों को समझाया है, सतयुग है सुख धाम, स्वर्ग का सतयुग है सुख धाम, स्वर्ग को शांति धाम नहीं कहेंगे। शांति धाम जहाँ आत्माएं रहती हैं उसको कहा जाता है। ये बिल्कुल पक्का कर लो, हम आत्माएं शांति धाम से आई हैं सृष्टि रूपी संग रंगमंच पर पार्ट प्ले करने के लिए। घर असली हमारा वो ही है। तो बाबा कहते बच्चा बच्चे ये पक्का कर लो। बाप कहते हैं बच्चे तुमको यह वेद शास्त्र आदि पढ़ने से कुछ भी प्राप्ति नहीं होती। शास्त्र पढ़ते हैं भगवान को पाने के लिए, और भगवान कहते हैं मैं किसको भी शास्त्र पढ़ने से नहीं मिलता हूँ, मुझे यहाँ बुलाते हैं कि आकर के इस पतित दुनिया को पावन बनाओ। ये बातें कोई भी समझते नहीं हैं। पत्थर बुद्धि है ना। स्कूल में बच्चे नहीं पढ़ते तो कहते हैं ना तुम तो पत्थर बुद्धि हो। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे। पारस बुद्धि बनाने वाला है ही परम पिता, बेहद का बाप। इस समय तुम्हारी बुद्धि है पारस, क्योंकि तुम बाप के साथ हो। फिर सतयुग में एक जन्म में ही इतना जरा फर्क जरूर पड़ता है। 1250 वर्ष में दो कला कम होती हैं।
सेकंड बाई सेकंड 1250 वर्ष में <clears throat> कला कम होती जाती है। तुम्हारा जीवन इस समय एकदम परफेक्ट बनता है, जबकि तुम बाप मिसल ज्ञान का सागर, सुख शांति का सागर बनते हो। सब वर्षा ले लेते हो, बाप आते ही हैं वर्षा देने। पहले पहले तुम शांति धाम में जाते हो, फिर सुख धाम में जाते हो। शांति धाम तो है ही शांति, शांति धाम में शांति ही शांति है। फिर सुख धाम में जाते हो, वहाँ अशांति की जरा भी बात नहीं होती। शांति धाम में तो शांति ही रहती है। फिर नीचे उतरना होता है, मिनट बाई मिनट तुम्हारी उतरती कला होती है। नई दुनिया से पुरानी होती जाती है। तब बाबा ने कहा था, हिसाब निकालो, पाँच हजार वर्ष में इतने मास, इतने घंटे आदि आदि, तो मनुष्य वंडर खाएंगे। ये हिसाब तो पूरा बताया है, एक्यूरेट हिसाब लिखना चाहिए, इसमें जरा भी फर्क नहीं पड़ सकता। मिनट बाई मिनट टिक टिक होती रहती है, सारा रील रिपीट होता है, फिरता रहता है, फिर रोल हो जाता है, फिर वही रिपीट होगा। यह ह्यूज रोल बड़ा वंडरफुल है, इनका माप आदि नहीं कर सकते। सारी दुनिया का जो पार्ट चलता है, टिक टिक होती रहती है, एक सेकंड ना मिले दूसरे से। ये चक्र फिरता ही रहता है। वह होता है हद का ड्रामा और यह है बेहद का ड्रामा। आगे तुम कुछ भी नहीं जानते थे कि यह अविनाशी ड्रामा है, बनी बनाई बन रही है आदि आदि। जो होना है वही होता है, नई बात नहीं है। अनेक बार सेकंड बाई सेकंड ये ड्रामा रिपीट होता आया है और कोई ये बातें समझ ना सके। पहले पहले तो बाप का परिचय देना है। बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं, उनका एक ही नाम है शिव। तो बाप कहते हैं, मैं आता ही तब हूँ जब अति धर्म की ग्लानि होती है। इसको कहा जाता है घोर कलयुग। यहाँ बहुत दुख है, कई हैं जो कहते हैं ऐसे घोर कलयुग में पवित्र कैसे रह सकते हैं, परंतु उन्हों को ये पता नहीं है कि भगवान पावन बनाने वाला कौन।
बाप ही संगम पर आकर पवित्र दुनिया स्थापन करते हैं। भगवान हमारा साथी है, सर्वशक्तिमान है, वो डायरेक्शन देता है, वो श्रीमत देता है, बच्चे पवित्र बनो। ना केवल श्रीमत देता है लेकिन साथ देता है। तो इसलिए पवित्र बनने की ताकत आ जाती है और विकारों को छोड़ने की ताकत आ जाती है। तो बुद्धि में रहे कि कहने वाला कौन है कि बच्चे पवित्र बनो। तो बाबा बता रहे हैं, मैं आता हूँ पावन बनाने, तो पावन बनाने वाला कौन? बाप ही संगम पर आकर पवित्र दुनिया स्थापन करते हैं। वहाँ स्त्री पुरुष दोनों पवित्र रहते हैं, यहाँ दोनों अपवित्र हैं। यह है ही अपवित्र दुनिया, वह है पवित्र दुनिया। स्वर्ग, हेवन, ये दोजख है, नर्क, हेल। तुम बच्चे समझ गए हो नंबर बार पुरुषार्थ अनुसार। समझाने में भी मेहनत है। गरीब झट समझ जाते हैं, दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जाती है। फिर मकान भी इतना बड़ा चाहिए, इतने बच्चे आएंगे क्योंकि बाप तो अब कहाँ जाएगा नहीं। आगे तो बिगर कोई के कहे भी बाबा आप ही चले जाते थे, अभी तो बच्चे यहाँ आते रहेंगे। ठंडी में भी आना पड़े, प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, फलाने फलाने समय पर आओ, फिर भीड़ नहीं होगी, सभी इकट्ठे एक ही समय तो आ ना सकें, तो बच्चे वृद्धि को पाते रहेंगे। यहाँ छोटे छोटे मकान बच्चे बनाते हैं, वहाँ तो ढेर महल मन, बन, मिलेंगे। यह तो तुम बच्चे जानते हो, पैसे सब मिट्टी में मिल जाएंगे। बहुत ऐसे करते हैं जो खड्डे खोद कर भी अंदर रख देते हैं, फिर या तो चोर ले जाते हैं या फिर खड्डों में ही अंदर रह जाते हैं। फिर खेती खोदने समय धन निकल आता है। अब विनाश होगा, सब दब जाएगा, फिर वह सब कुछ नया मिलेगा। बहुत ऐसे राजाओं के किले हैं जहां बहुत सामान दबा हुआ है, बड़े-बड़े हीरे भी निकल आते हैं, तो हजारों लाखों की आमदनी हो जाती है। ऐसे नहीं कि तुम स्वर्ग में खोदकर ऐसे कोई हीरे आदि निकालेंगे, नहीं, वहाँ तो हर चीज़ की खानियाँ आदि सब नई भरपूर हो जाएंगी। यहाँ कल राठी ज़मीन है तो ताकत ही नहीं है, बीज जो बोते हैं उनमें दम नहीं रहा, कीचड़ पट्टी अशुद्ध चीज़ें डाल देते हैं। वहाँ तो अशुद्ध चीज़ का नाम ही नहीं होता। एवरीथिंग is new, सब कुछ वहाँ पर नया नया होता है। स्वर्ग का साक्षात्कार भी बच्चियाँ करके आती हैं, वहाँ की ब्यूटी भी नेचुरल है।
अभी तुम बच्चे उस दुनिया में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हो जहाँ सुंदर सुंदर सब चीज़ें होंगी, नेचुरल ब्यूटी होगी, एवरीथिंग न्यू होगा। ऐसे नए स्वर्ग में जाने का हम पुरुषार्थ कर रहे हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं, इस समय ही बाप समान परफेक्ट बन पूरा वर्षा लेना है। बाप की सब शिक्षाओं को स्वयं में धारण कर उनके समान ज्ञान सागर, शांति का सागर बनना है। सेकंड पॉइंट, बुद्धि को पारस बनाने के लिए पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। निश्चय बुद्धि बन मनुष्य से देवता बनने का इम्तिहान पास करना है। वरदान, निश्चित विजय के नशे में रहे बाप की पदम गुणा मदद प्राप्त करने वाले माया जीत भाव। स्पष्टीकरण, बाप की पदम गुणा मदद के पात्र बच्चे माया के वार को चैलेंज करते हैं कि आपका काम है आना और हमारा काम है विजय प्राप्त करना। वे माया के शेर रूप को चींटी समझते हैं क्योंकि जानते हैं ये माया का राज्य अब समाप्त तो होना है। हम अनेक बार के विजयी आत्माओं की विजय हंड्रेड परसेंट निश्चित है। यह निश्चित का नशा बाप की पदम गुणा मदद का अधिकारी अधिकार प्राप्त कराता है। इस नशे से सहज ही माया जीत बन जाते हैं। स्लोगन, संकल्प शक्ति को जमा कर स्वप्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। संकल्प शक्ति को जमा कर स्वप्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। अव्यक्त इशारा, जो स्वयं के प्रति इच्छा मात्रम अविद्या है, अखंड दानी है, वही परोपकारी हैं। जैसे बाप ने स्वयं का समय भी सेवा में दिया, स्वयं निर्माण बन बच्चों को मान दिया, पहले बच्चे नाम बच्चे का काम अपना काम के नाम की प्राप्ति का भी त्याग किया, नाम में भी परोपकारी बने, ऐसे फॉलो फादर करो। ओम शांति।